अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ anda burger की, जो कि बहुत ही यम्मी बनी है, बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए इस anda burger को मैंने किस तरीके से बनाया है मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने बॉयल्ड आलू लिया है, तो आलू को मैंने उबाल लिया है। तो इसे हम मैश कर लेते हैं अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर आलू को मैंने अच्छी तरीके से मैश कर लिया और अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता, हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ प्याज। तो इन चीज़ों को भी हमने आलू में शामिल कर दिया है और अब हम कुछ मसाले ऐड करेंगे आलू में। तो यहाँ पर मैंने कुटी हुई लाल मिर्च यानी कि चिली फ्लेक्स लिया है और साथ ही मैंने ब्लैक पेपर पाउडर लिया है और साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके ये मिक्सचर हम आलू का रेडी कर लेंगे। तो ये आलू की टिक्की हमने बनानी है, तो उसके लिए ये मिक्सचर मैं रेडी कर रही हूँ। तो ये हमारा मिक्सचर जो है वो रेडी हो चुका है। अब हम इसकी टिक्की बना लेते हैं। तो यहाँ पर जो नॉर्मल साइज़ होती है, जो जितनी साइज़ बर्गर में फ़िट हो उस साइज़ की हम टिक्की रेडी करेंगे। तो चलिए यहाँ पे इस तरीके से प्रेस करते हुए मैंने एक इसकी टिक्की रेडी की है। तो इसी तरीके से आप जितनी बर्गर बनाना चाहते हैं उतनी पीसेस आपने टिक्की रेडी करनी है। तो यहाँ पर ये टिक्की मैंने रेडी कर ली है। इसी तरीके से मैंने तीन टिक्कियाँ यहाँ पर रेडी की है, बाकी मैं बाद में बनाऊँगी। तो चलिए मैंने एक यहाँ पे बाउल लिया है, इसमें मैं अंडा मैंने डाला है। तो इसकी जर्दी को मैं निकाल लूँगी और इसके वाइट वाले पोर्शन से हमने टिक्की को फ्राई करना है। तो यहाँ पे एक वाइट मैंने सिर्फ ले लिया है, इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। और इसे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद दोस्तों अब हम इसमें आलू को डिप करके इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में थोड़ा सा तेल ऐड किया है। तो मैं इस टिक्की को डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये टूट जाएंगे, तो मैं इसे शैलो फ्राई कर रही हूँ फ्राई पैन में। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल लिया है और उसमें इस तरीके से हमने आलू को डिप करना है एग वाइट में और फिर हम इसे तेल में डालेंगे। तो दोस्तों इसी तरीके से अंडे की सफ़ेदी में सारी टिक्कियों को मैंने डिप करके इस तरीके से डाल दिया और इसे हमने दोनों साइड से अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने इसकी साइड्स भी चेंज कर दी और इसे हम फ्राई कर लेंगे। थोड़ा केयरफुली करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा मुझसे ये ब्रेक हो गया है। तो थोड़ी देर इसे फ्राई करने के बाद ये रेडी हो जाएगी टिक्की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टिक्की जो है वो मेरी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है दोनों साइड से। तो अब मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ पैन से। तो चलिए टिक्कियों को मैं बाहर निकाल लेती हूँ और इसे साइड में रख दूँगी। और अब इसी पैन में मैंने एग फ्राई करना है।
तो थोड़ा सा तेल इसमें हम ऐड करेंगे। और जो हमने जर्दी रखी हुई थी एक वो और सफ़ेदी जो बची थी वो, साथ ही मैंने इसमें एक अंडा और ऐड किया है। और अब इसे हल्का सा मिक्स करके मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है अंडे में और कुछ भी नहीं। इसे हम पका लेंगे। तो इस तरीके से हम इसकी ऑमलेट टाइप की बना लेंगे। इसे मैंने चार पार्ट में बीच से डिवाइड करना है। तो आइए मैं इस तरीके से इसकी चार हिस्से कर दे रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसके चार हिस्से कर दिए और इसे भी हम निकाल लेते हैं और इसे भी हम साइड में रख देंगे। तो ये अंडा भी पक चुका है, इसे भी हम साइड पे रख देते हैं। और अब सेम पैन में हमने बर्गर को थोड़ा सेक लेना है। तो थोड़ा सा मैं तेल, बटर किसी भी चीज़ का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं तेल का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तेल में हम थोड़ा सा बर्गर को दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने दोनों साइड से इसे सेक लेना है। तो आइए इसकी साइड चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसे मैंने भी इसे भी मैंने अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। तो जो भी पीसेस है मैं उसे भी फ्राई कर ली और अब हम स्टार्ट करते हैं बर्गर बनाना। तो बर्गर बनाने के लिए मैंने सबसे पहले चटनी ली है, ग्रीन चटनी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले बेस में ग्रीन चटनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। ग्रीन चटनी मैंने इस पर इस तरीके से लगा दी है और अब मैं यहाँ पे अनियन रिंग्स इस पर डाल दूँगी इस तरीके से। तो प्याज के टुकड़े लच्छे जो कहें वो मैंने डाला है। साथ ही मैंने अब इस पर आलू की टिक्की डाल दी है। इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लिया है। और अब हम इस पर केचप डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने टोमेटो केचप इसके ऊपर डाल दिया है। और अब हम इस पर ऐड कर देंगे टोमेटो की पीसेस। तो यहाँ पे टमाटर के पीसेस मैंने इस पर ऐड कर दिया है। साथ ही अब हम इस पर ऐड करेंगे अंडे, जिसे मैंने अभी कट करके रखा था। तो ये अंडे भी मैंने इस पर ऐड कर दिया और थोड़ा सा मायोज मैं इस पर डाल रही हूँ। मायोनीज़ मैंने इसमें डाल दिया है। और यहाँ पर अब मैंने इसमें सलाद पत्ता लिया है, वो मैंने इस पर रख दिया है। आप चाहें तो इसके बदले बंद गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या पत्ता गोभी। फिर से मैंने टमाटर की लेयरिंग की है, फिर मैंने प्याज ऐड किया है। और फिर से मैंने एक अंडा और ऐड किया है इसमें, इस तरीके से। सलाद पत्ता मैंने डाला है। ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना किस तरीके से डालना चाहते हैं। जो चीज़ आप ज़्यादा प्रेफर करते हैं वो चीज़ आप इसमें ज़्यादा ऐड करें। तो मैंने मायोज थोड़ा और इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा मैंने इसमें टोमेटो सॉस लास्ट की जो ब्रेड है उस पर मैंने ऐड किया है। और अब हम इसे इस तरीके से कवर कर देते हैं। तो ये हमारा यमी सा टेस्टी सा anda burger जो है बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अगर रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप उसे ले सकते हैं। मैं आपसे फिर मिलूँगी दोस्तों अपनी अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।